हलो माय दियर स्टूरेंट्स और फ्रेंड्स वेल्कम बेक एक नया वीडियो फिर से बना रहा हूँ और यहां पे मैं आपको पताऊंगा कि जैसे वर्व है न वाक चलना तो उसमें एडवांस बॉकिवलरी में हम और कितने वर्ट्स यूज़ कर सकते हैं वाक के स्थान पर तो इसके बारे में हम कुछ पढ़ते हैं यहां पर तो यह एडवांस इंग्लिश वाकिवलरी है और यह किस वर्ट्स के लिए है यह हम बात करेंगे वाक के लिए तो जनरली वाक तो कॉमन वर्ड है जो आप जानते हैं लेकिन और अलग अलग तरीके से चलना यह से लड़कडा के चलना मस्ती हैं तो उसके लिए अलग अलग वर्ट्स हैं उसके बारे में हम यहां पर बात करते हैं okay so let's start the first I want to tell you about these words so stroll, sounder, mozy stroll, sounder, mozy यह तीनों का एक ही मतलब है यह सिनूने में यह वाक के सिनूने में stroll, sounder, mozy पर यह कैसे चलना होता है जैसे हम relaxed mood में हैं और चलने लगे हम यह हम free हैं तो हमने थोड़ा walk कर लेते हैं let's go for a stroll तो उसके लिए हम use करते हैं stroll, sounder, mozy relax हैं, कोई काम नहीं हैं तो उसके लिए हम करते हैं to walk in relaxed and leisurely way मतलब आफ free feel कर रहे हैं तो हम चल रहे हैं तो यह इसको हम यहां is equal to यह इसका meaning हो गया ठीक है so let's take some example here जैसे तो यह noun भी हो सकता है, verb भी हो सकता है stroll stroll verb भी है, noun भी हो सकता है जैसे मैंने भी एक example दिया let's go for a stroll तो यह यहां पर noun हो गया let's go for a stroll तो यह यहां पर noun हो गया लेकिन आगर इसको हम verb की तरह यूज करें तो जैसे हमने का i stroll along the park in the evening means i want to tell you here this is verb I stroll along the park in the evening मैं शाम को पार्क में ऐसी टहलने गूमने चला गया है गूमा वहां पर तो इस ट्रॉल साउंटर मुजी जब आराम में हैं मस्ती में हैं फ्री है तो उस गूमने को बोलते हैं ठीक है अभी नेक्स्ट हम पढ़ते इस ट्राइट यह भी हम वाक की जगे पर यूज कर सकते हैं लेकिन इसका मतलब क्या है यह थोड़ा समझ लीजिया जैसे स्ट्राइट मतलब होता है वाक तो है पर यह ऐसी वाक नहीं कि जो मस्ती में चल रही है इसमें कुछ हम फास्ट चलते हैं और बड़े बड़े स्टेप चलते हैं कि हम चाहते हैं वाक करना तो हमारी एक्षा है वाउक करने की, इसलिए इस्ट्राइड बहुत है इसको, ठीक है? तो इसका जो मीनिंग है वो अपन ले सकते हैं, टू वाउक फास लॉंग स्टेपस, मतलब हम चाहते हैं चलना, इसलिए हम स्ट्राइड के लिए जा रहे हैं, मतलब हम एक्सरसाइस के मूट में हैं तो इस ट्राइट वाप विद पास्ट एन लॉंग स्टेप इनरजी एन गॉंफिदेंस तो उसके लिए हम यूज करते हैं जैसे मैंने बूला हम यही स्ट्रोड कर फास्ट कर दो चाइच तपस्ट स्ट्रोड फास्ट तपस्ट पस्टेख चला और लॉंग स्ट्रेफ विद आश्टने के लिए जैसे मैंने बता है कि घुमने का उद्देश है तो वो तो है, पर कोई particular काम को करना भी हमारा वहाँ पर aim है, इसलिए he strolled fast to catch the bus, और the speaker strolled across the stage and took the microphone, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हो वहाँ पर, एक्जाम्पल, कि जो speaker था, वो stage stage चला वहाँ पर, stage के पास तक ही वो, और उसने वो microphone लिया, वहाँ से, तो stride भी हम use कर सकते हैं, ठीक है, next is pace, तो pace पी एक verb है, जो walk का advanced vocabulary है, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, तब pace मतलब है, जैसे, चले, फिर पीछे आ गया है, फिर चले, इदर चले गया है, फिर वापस आ गया है, that is pace, means to walk back and forth, especially when you are nervous, or you have no work to do, यहाँ आप कुछ उदास हो, कुछ nervous हो, मैं ऐसा करते हैं, इदर चलते हैं, यह कुछ सोच रहे होतें, इदर जाते हैं, फिर आ जाते हैं, फिर आ जाते हैं, फिर ऐसे like that, so to walk back and forth, especially when we are nervous, or bored, or thinking, or worrying, यह हम चिन्ता में हैं तब, तो यह इसका meaning है, जैसे आपने देखा हुआ कई बार हम कोई patient, hospital में admit किया है, तो फिर हम बहार गूब रहे हैं, बेट कर रहे हैं, पता नहीं, patient की हालत कैसी है, तो that time we paste, you can say, so, like he, paste, the floor, in the hospital, waiting, गिम्रेट जार वांफनी, जाइब हम एल क।छंगा है जाएब हम एलह लेंगा ओ उते तर म का म Northeast कि को पर अपर अपर अ उपर ऑजर ऐस्ट आप और अ पर अपराइद आधर to have a news about his mother or patient to whatever news about his mother like that okay okay so now let's take another to a be a happy hamistry little thing to straight as a a okay pijara lakin rasta patak yeah skilly hamster use cut they go away from a group or from the from going on the right path to us about again to the school boys read off their way during the trip you go back to school okay but next is stumble stumble with the time is it children don't know pairing them up can see you get to up give me just a boy to my shoe got caught in a crack from the sidewalk and I stumbled to get stagger totter rota larkana jana to look at a naked city my jana toh jaysay hamna ka yeh hamis ka example ham yaha le sakte hai ki the drunk man staggered across aaster war doh kha kha na ke gira kiya kiya ki wo wos na drink kiya tha doh और रोम हम लेते हैं, रोम भी बड़ा common word है, वाक के लिए advanced, वाक के लड़ी में अगर हम जाते हैं तो, तो रोम मतलब होता है, कोई fix, कोई purpose होता है हमारा चलने का, तब हम इसको use करते हैं, जैसे हम यहाँ पर ले सकते हैं, रोम मतलब to walk for a purpose, to walk for a purpose, purpose के लिए चलना, जैसे हम कह सकते हैं, the room, along, along the market, to find a good restaurant. रेस्ट्राउं रेस्टोरेंट तो किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए आप चले तो यह हम एक्जामपल ले सकते हैं रोम एलॉंग दी मार्केट तो फाइंड गुड रेस्टोरेंट तो हैं डिनर और नेक्स्ट हम लेते हैं तो मार्च तो एक साथ जो चलते हैं आर्मी बगएरा में उसको आप बोलते हो मार्च एक स्पीड में एक रिदम में चलना इसका मतलब होता है तो तो वाक कंसिस्टेंट स्पीड इन रिदम विद अधर पीपल सब एक साथ चलते हैं तो आर्मी में हम यह मार्च का प्रियोग करतें तो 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 जासे शोल्जर्स बगेरा के लिए यूज कर सकते हो आप यह एक्जामपल यहां पे शोल्जर्स बगें मार्चिंग एटी जैबर्स कमांड प्रियोग करते हैं so these were the some of the words and the remaining I think if I have got some more I'll tell you I'll record a new video if you like this video please like it subscribe to my channel तक कि आप मेरे नए वीडियो देख सकें or please share this video for others too and I have already given my email id and Skype id here in that video you may contact me to learn more and more about English or to have one-to-one classes with me and these classes are for you only okay so thanks for watching it thank you you